हलो गाइज, वेलकम टू माँ चैनल कुक एंड कुकिंग आज हम घर पे भंडारे स्टाइल वाली कट्टी मिठी कद्दू की सब्जी बनाने वाले हैं और यह रियल में बहुत ही टेस्टी बनती है अगर आप मेरे चैनल पे पहली बारा है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और साइट में लगे वे बैल आइकन को भी दबा दीजे ताकि जब भी में नाया वीडियो डालू ता आपको उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते है कद्दू की सब्जी बनाने के लिए मैंने यहाँ 500 ग्राम कद्दू ले लिए हैं दो टमाटर, एक आलू, दो हरी मिर्ची और अद्रक तो पहले हम उमारी सब्जीयों को काट लेते हैं तो यहां मैंने अपनी सारी सबजिया काट लिये हैं और कद्दू को बड़े बड़े पीसेस में काट लिया है कद्दू को हमने छिलकों के साथ ही काटा है क्योंकि छिलकों के साथ इसका टेस्ट और भी बढ़ जाता है और मैंने यहाँ अपने सारे मसाले भी रैडी कर लिये है तो मसालों में मैंने यहाँ लिया है एक चम्मच लाल मिर्च, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच जीरा, एक चम्मच कसुरी मेथी दो से तीन लॉंग, दो से तीन काली मीची, एक तुकड़ा दाल चिनी का, दो बड़ी इलाईची, एक तेज पत्ता, मेथी दाना, एक चम्मच आमचुल पाउडर, आधी चम्मच हल्दी और गुड़, और हिंग तो पहले हम मद्रक को बारिक कूट लेंगे तो अब हम ये सबजी कूकर में बनाने वाले, कूकर में मैंने टीन टेबल स्पून तेल डाल दिया है, और इससे गरम होने के लिए छोड़ दिया है तो हमारा तेल गरम हो चुका है, अब हम इसमें डाल रहे हैं एक चुटकी हिंग अब हम इसमें डाल रहे हैं जीरा अब मैं इसमें डाल रही हूँ तेज पत्ता तेज पत्ते के बाद मैंने इसमें डाल दिया है दालचीनी और दो बड़ी इलाईची अब मैं इसमें डाल रही हूँ लॉंग और काली मिर्च हमारे ख़ड़े मसाले यहां भून गए अब मैं इसमें डाल रही हूँ हरी मिर्ची और कुटा हुआ अद्रक हमें अद्रक का हलका कलर चेंज होने तक इसे भून लेना है तो हमारे अद्रक का कलर चेंज हो चुका है अब मैंने इसमें डाल दी है लाल मिर्ची और मेथी दाना अब मैं इसमें डाल रही हूँ धनिया पाउडर तो अब हमें हमारे मसाले को अच्छे से भूल लेना है तो हमारा मसाला यहां भूल चुका है अब हम इसमें डाल रहे हैं टमाटर और अब इसमें मैंने डाल दिये हैं आलू अब हम इसमें डाल रहे हैं कद्दू अब हम इसमें डाल रहे हैं हल्स करें दाल रहे हैं कद्दू अब हम इसमें डाल रहे हैं आलूं है कद्दू और इसमें डाल दिया है मैंने अमचुल पाउडर अब मैं इसमें डाल रही हूँ स्वादनुसा नमक और अब मैं इसे अच्छे से मिला लूँगी अब मैं इसमें डाल रही हूँ कसूरी मेथी अगर आपके पास कसूरी मेथी नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते क्योंकि हमने इसमें पहले ही मेथी दाना डाल दिया है अब मैं इसमें डाल रही हूँ गुड़ हमने हमारी सबजी में गुड़ और अमचुल पावड़ डाला है इससे हमारी सबजी में कट्टा मिठा टेस्ट अच्छा आएगा अब हम इसमें डाल रहे है थोड़ा सा पानी तो हमने यहां हमारे सारे इंग्रीडियन्स डाल दिये हैं अब हमें इसे एक सिटी आने तक पकाना है तो हमारी सिटी यहां आ चुके है अब हम गेस बन कर देंगे हमारे कूकर के गेस निकल चुकी है और हमारी सबजी भी बन गई है अब हम इसे धनिया डाल कर सौर्व कर देते हैं यह एकदम भंडारे जैसी टेस्टी लगती है आप इसे घर पे जरूर एक बार ट्राय करिएगा तो अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साइट में लगे हुए बैल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि जब भी में नया वीडियो डाले तो आपको उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए